नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का ACEink में। मैं हूं आपका दोस्त भारत शंकर। दोस्तों, बहुत टाइम से आप लोग कमेंट सेक्शन में पूछ रहे थे कि सर SIP investment के बारे में बताइए, तो इसलिए आज की वीडियो में हम SIP investment के बारे में जानकारी जानेंगे और हम सीखने की कोशिश करेंगे कि SIP investment का मतलब क्या होता है, SIP investment काम कैसे करता है और SIP investment के जरिए आप रुपी कॉस्ट एवरेजिंग और पावर ऑफ कंपाउंडिंग का फायदा कैसे उठा सकते हैं। और हम जानेंगे SIP investment के की फीचर्स के बारे में और फाइनली हम जानेंगे कि SIP investment में क्यों हमें इन्वेस्ट करना चाहिए। तो दोस्तों, बहुत ही इंपॉर्टेंट वीडियो है, यहाँ पर बहुत कुछ सीखने को मिलेगा, तो इसीलिए सबसे पहले वीडियो शुरू करने से पहले ही वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। और उसके साथ साथ अभी तक आपने हमारा Telegram channel ज्वाइन नहीं किया तो Telegram channel का ज्वाइनिंग लिंक मैंने वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दिया है। और उसके साथ साथ हम सैटरडे और संडे को स्टॉक मार्केट क्लासेस भी कंडक्ट करते हैं, आप उन क्लासेस को भी ज्वाइन कर सकते हैं और उसके साथ साथ आप हमारे Trading Group का भी हिस्सा बन सकते हैं। और इन सारी फैसिलिटीज को फ्री में पाने के लिए वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया गया Zerodha का जो हमारा referral link है उसके ऊपर क्लिक करके अगर आप Zerodha में DEMAT ACCOUNT ओपन करेंगे और उस आईडी को हमारे WhatsApp सपोर्ट नंबर जो कि वीडियो के डिस्क्रिप्शन में ही है उस पर शेयर कर देंगे तो हमारी टीम आपको सारा ज्वाइनिंग डिटेल्स शेयर कर देगा। तो ज्यादा जानकारी के लिए वीडियो के डिस्क्रिप्शन जाके चेक करें। तो चलिए अभी हमारे डिस्कशन को आगे बढ़ाते हैं और SIP investment के बारे में सारी जानकारी जानते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। तो चलिए सबसे पहले जानेंगे कि SIP क्या होता है। SIP का फुल फॉर्म है Systematic Investment Plan और आप इसको एक तरीके का जरिया मान लीजिए जिसके जरिए आप mutual fund स्कीम्स में इन्वेस्ट कर सकते हैं। और SIP प्लान के जरिए आप आसानी से फ्लेक्सिबल तरीके से और स्मार्ट तरीके से इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं। और इन्हीं खूबियों की वजह से SIP investment plan जो है वो बहुत ही पॉपुलर है। तो चलिए अभी थोड़ा इन डेप्थ जाते हैं और सिस्टमैटिक इन्वेस्टमेंट प्लानिंग का मतलब समझने की कोशिश करते हैं। तो SIP investment मोड के जरिए आप रेगुलर इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं mutual funds में, जहां पर आपके पास ऑप्शन रहेगा कि एक प्री डिटरमाइंड अमाउंट को आप रेगुलर इंटरवल्स पे इन्वेस्ट करें। और ये प्री डिटरमाइंड अमाउंट पाँच सौ रुपये हो सकता है, हजार हो सकता है, दस हजार, लाख, दो लाख, कुछ भी हो सकता है। और इस प्री डिटरमाइंड अमाउंट को आप रेगुलर इंटरवल्स यानी वीकली बेसिस पे, मंथली बेसिस पे या क्वार्टरली बेसिस या ईयरली बेसिस पे भी आप रेगुलर इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं। और यहाँ पर कितना इन्वेस्ट करना है और कब इन्वेस्ट करना है वो ऑलरेडी प्री डिटरमाइंड होता है, जिसकी वजह से SIP जो है वो इन्वेस्टमेंट करने का प्लान्ड अप्रोच बन जाता है। और इस प्लान्ड अप्रोच की वजह से आप ऑटोमेटिकली सेविंग्स का जो हैबिट होता है उसको डेवलप करते हो और जिसको स्मार्ट तरीके से इन्वेस्ट करके आप फ्यूचर के लिए वेल्थ बिल्ड भी करते हो। तो चलिए अभी समझने की कोशिश करते हैं कि सिस्टमैटिक इन्वेस्टमेंट प्लानिंग यानी SIP काम कैसे करता है। तो SIP का काम करने का तरीका बहुत ही सिंपल है। सबसे पहले आपको ये डिसाइड करना है कि आपको कितना पैसा इन्वेस्ट करना है। तो यहाँ पर मान लीजिए आप दस हजार रुपये इन्वेस्ट करना चाहते हैं और उसके बाद आपको डिसाइड करना होता है कि आपको ये दस हजार रुपये कब इन्वेस्ट करना है। मतलब आपको वीकली इन्वेस्ट करना है, मंथली इन्वेस्ट करना है, क्वार्टरली करना है, ईयरली करना है, तो वो आपको डिसाइड करना है। तो यहाँ पर अज्यूम कर लेते हैं कि आप मंथली इन्वेस्टमेंट करना चाहते हैं। तो एक बार आपने ये डिसाइड कर लिया और आपने mutual fund का स्कीम चुन लिया, तो उसके बाद ऑटोमेटिकली आपके अकाउंट से हर महीना दस हजार रुपए ऑटोमेटिकली कट जाएंगे और उस स्पेसिफाइड mutual fund स्कीम में ऑटोमेटिकली इन्वेस्ट हो जाएंगे। और जब भी आपका पैसा उस mutual fund स्कीम में इन्वेस्ट होगा तो उस पैसे से mutual fund खरीदारी करेगा उस मार्केट में एट दैट करंट प्राइस, और उसके बदले में आपको कुछ certain number of mutual fund के यूनिट्स असाइन किए जाते हैं। और ये mutual fund यूनिट्स, ये जो असली इन्वेस्टमेंट है mutual fund का मार्केट में, उसको रिप्रेजेंट करता है। और हर महीना जब आप पैसा इन्वेस्ट करेंगे और उन पैसों को mutual fund मार्केट में इन्वेस्ट करने जाएगा तो हर महीना प्राइसेस भी डिफरेंट रहेगा मार्केट में, जिससे आपकी खरीदारी मार्केट में अलग-अलग प्राइसेस पे होगा, जिससे इन्वेस्टर्स को रुपी कॉस्ट एवरेजिंग का फायदा मिल जाता है। और जब आप SIP investment के जरिए इन्वेस्टमेंट करना शुरू करते हैं तो आपको पावर ऑफ कंपाउंडिंग का एडवांटेज भी मिलेगा। लेकिन अभी आप में से बहुत लोग ये सोच रहे होंगे कि रुपी कॉस्ट एवरेजिंग और पावर ऑफ कंपाउंडिंग क्या होता है। मान लीजिए आपका जो दस हजार रुपए का SIP investment है वो आप mutual fund के बदले एक स्टॉक में इन्वेस्ट करने का निर्णय लेते हैं और उस स्टॉक का प्राइस हजार रुपए होता है। तो इस महीना जब आप SIP investment करेंगे तो आपके दस हजार रुपए के SIP investment के बदले आपको उस कंपनी के दस शेयर्स मिलेंगे। और मान लीजिए जब अगले महीने जब आप SIP investment करने जाएंगे तो उस टाइम उस स्टॉक का प्राइस दो हजार रुपए होगा, तब आपके SIP investment के बदले आपको उस कंपनी के पांच शेयर्स मिलेंगे। और उससे अगले महीने जब आप इन्वेस्ट करने जाएंगे तो शेयर का प्राइस दो हजार से नीचे गिर के पांच सौ रुपए हो जाता है, तब आपके दस हजार रुपए के SIP investment के बदले आपको उस कंपनी के बीस शेयर्स मिलेंगे। तो यहाँ पर एक कॉमन पैटर्न अगर आप नोटिस कर रहे हैं तो आपका जो इन्वेस्टमेंट होता है वो फिक्स्ड होता है हर महीना, और यहाँ पर आपका हर महीने का इन्वेस्टमेंट फिक्स्ड होने के कारण जब मार्केट नीचे जाता है तो ऑटोमेटिकली आपकी खरीदारी ज्यादा हो जाती है, जहां पर आपको ज्यादा शेयर्स मिलते हैं। और जब भी मार्केट ऊपर होता है तो आपकी खरीदारी ऑटोमेटिकली कम हो जाती है और आप कम शेयर्स खरीदते हो। और इसका एडवांटेज क्या होगा, चाहे मार्केट ऊपर जाए या नीचे गिरे, आपका एवरेज बाइंग प्राइस जो है वो बैलेंस होता रहेगा। और इसी को हम टेक्निकल टर्म में बोलते हैं रुपी कॉस्ट एवरेजिंग। और जब भी आप SIP के जरिए mutual funds में इन्वेस्ट करते हैं तो आपको रुपी कॉस्ट एवरेजिंग का फायदा मिलेगा, जिससे चाहे मार्केट ऊपर जाए या नीचे गिरे आप निश्चिंत होके अपना पैसा निवेश कर सकते हैं। I hope अभी आपको ये क्लियरली समझ आ चुका होगा। अगर कुछ समझ नहीं आ रहा है तो आप अपने सवाल कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं और मैं जवाब देने का पूरी कोशिश करूंगा। अगर मैं जवाब नहीं दे पाया तो हमारी ACEink फैमिली बहुत बड़ी है, वहां पर कोई ना कोई आपका मदद जरूर कर देगा। तो चलिए मैं आपको अभी एक इंटरेस्टिंग स्टोरी सुनाता हूं। एक आदमी था जिसका नाम सुरेश था और उसने 25 इयर्स का एज में एक जॉब ज्वाइन किया।
और जॉब ज्वाइन करने के बाद वो थोड़ा अय्याश टाइप का आदमी था, तो इसलिए वो अपनी जिंदगी जीना चाहता था। तो जो भी सैलरी मिल रहा था उससे खूब उसने मजे किए। और जब वो 35 इयर्स का हो गया तो उस टाइम उसको लगा कि उसको कुछ इन्वेस्टमेंट करना चाहिए, तो इसीलिए हर महीना उसने दस हजार रुपए का SIP investment करना शुरू कर दिया। तो अभी वो अगले 20 साल तक इन्वेस्ट करेगा तो वो कुल मिला के अराउंड 24 लाख का टोटल इन्वेस्टमेंट करेगा। और यहाँ पर हम अज्यूम करेंगे कि उसका इन्वेस्टमेंट ईयरली बेसिस पे ऑन एन एवरेज 7% बढ़ रहा है। तो सालाना 7% के रूप से अगर उसका इन्वेस्टमेंट ग्रो कर रहा है तो जब सुरेश 55 इयर्स का हो जाएगा तो उसका इन्वेस्टमेंट नेटवर्थ अराउंड 52.4 लाख रुपीस होगा। तो चलिए अभी एक और आदमी की बात करते हैं जिसने सुरेश के साथ ही जॉब ज्वाइन किया था, जिसका नाम रमेश था। और रमेश ने भी 25 इयर्स के एज में ही जॉब ज्वाइन कर लिया था, लेकिन रमेश थोड़ा कंजर्वेटिव टाइप आदमी था, वो फिजूल के खर्चे करना पसंद नहीं करता था। तो इसलिए इसने सोचा कि दस हजार रुपए का SIP investment वो हर महीना कर देगा। और उसने जब 25 इयर्स का था तभी उसने SIP investment शुरू भी कर दिया। और अगले 30 साल तक वो अपना SIP investment बढ़ता रहा, जिसके हिसाब से उसका टोटल इन्वेस्टमेंट अराउंड 36 लाख रुपीस हो जाता है। और सुरेश की तरह रमेश का भी कैपिटल सालाना 7% के हिसाब से ग्रो हो रहा था, लेकिन जब रमेश 55 इयर्स का हो गया तब उसका इन्वेस्टमेंट नेटवर्थ था अराउंड 1.22 करोड़। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं सिर्फ 10 साल पहले ही स्टार्ट करने से रमेश का जो नेटवर्थ है वो सुरेश के कंपैरिजन में मोर देन डबल हो गया था। तो इसीलिए अल्बर्ट आइंस्टाइन, जो कि दुनिया का मशहूर साइंटिस्ट है, उन्होंने एक बार कहा था कि compound interest is the eighth wonder of the world, he who understands it earns it, he who doesn't pays it. तो देखिए कितनी खूबसूरत तरीके से अल्बर्ट आइंस्टाइन ने पावर ऑफ कंपाउंडिंग को समझाया है। तो यहाँ पर पावर ऑफ कंपाउंडिंग का रूल बहुत ही सिंपल है, the sooner you start investing the more times your money has to grow. तो इसीलिए यहाँ पर SIP investment से हमें वो जरिया मिल जाता है जिससे हम जल्द से जल्द इन्वेस्टिंग स्टार्ट कर सकते हैं। और SIP में सिर्फ पांच सौ रुपए से इन्वेस्ट स्टार्ट किया जा सकता है, जिससे मेरे पास इन्वेस्टमेंट करने के लिए अभी पैसे नहीं है, ये जो एक्सक्यूज है इसको ओवरकम किया जा सकता है। तो इसलिए मैंने बताया था कि SIP investment के जरिए आप पावर ऑफ कंपाउंडिंग का फायदा ले सकते हैं। तो आशा करता हूं पावर ऑफ कंपाउंडिंग का जो असली पावर है वो अभी आपको समझ आ गया होगा। तो इस पावर का भरपूर इस्तेमाल कीजिए। तो चलिए अभी डिस्कशन को आगे बढ़ाते हैं और SIP investment के कुछ की फीचर्स के बारे में जानकारी जानेंगे। तो यहाँ पर पॉइंट नंबर वन है कि SIP investment जो होता है वो हमेशा ओपन एंडेड फंड्स में ही होता है, मतलब आप जब चाहे अपना पैसा बाहर निकाल सकते हैं। तो यहाँ पर पॉइंट नंबर टू है कि यहाँ पर कोई भी टेन्योर फिक्स नहीं होता है, मतलब आपको इतने साल तक ही इन्वेस्ट करना है, इतने साल तक का कमिटमेंट पीरियड है, ऐसा कुछ नहीं होता है। और यहाँ पर तीसरा पॉइंट है, मान लीजिए आपने कोई टेन्योर चूज कर लिया, मान लीजिए आपने बता दिया कि मैं पांच साल इन्वेस्ट करूंगा, और ये टेन्योर चूज करने के बाद भी आप कभी भी अपना SIP investment रोक सकते हैं। और वही दूसरी तरफ मान लीजिए आपका जो पांच साल टेन्योर है वो कंप्लीट हो गया है, वो कंप्लीट होने के बाद भी आप अपने mutual fund कंपनी को बता के उस टेन्योर को जब चाहे इंक्रीज भी करवा सकते हैं।
पॉइंट नंबर फोर, आप परपेचुअल SIP में भी इन्वेस्ट कर सकते हैं, जहां पर कोई भी एंड टेन्योर नहीं होता है, मतलब आप जितना लंबा चाहे उतना आप इन्वेस्ट कर सकते हैं। पॉइंट नंबर फाइव है, टेन्योर खत्म होने से पहले या टेन्योर खत्म होने के बाद आप जब चाहे अपना जो पैसा है वो पार्शियली या फुल्ली विड्रॉ कर सकते हैं। पॉइंट नंबर सिक्स, आप जब चाहे अपना जो SIP investment है उसको रिड्यूस कर सकते हैं और उसको इंक्रीज भी कर सकते हैं। फॉर एग्जाम्पल, अगर आप दस हजार रुपए का SIP investment कर रहे हैं तो आने वाले महीनों के लिए आप उस SIP investment को पांच हजार भी कर सकते हैं या पंद्रह हजार के लिए इंक्रीज भी कर सकते हैं। तो इन सारे फ्लेक्सिबिलिटीज की वजह से SIP investment एक आइडियल इन्वेस्टमेंट बन जाता है उन इन्वेस्टर्स के लिए जो रेगुलर मंथली इनकम पे निर्भर है। मतलब अगर आप जॉब करते हैं या किसी ऐसे प्रोफेशन में है जहां पर आपको मंथली सैलरी या मंथली इनकम मिलता है तो उन लोगों के लिए SIP एक बेहतरीन इन्वेस्टमेंट का जरिया हो सकता है। तो अभी फाइनली बात करेंगे कि SIP में क्यों इन्वेस्ट करना है। तो यहाँ पर सबसे पहला एडवांटेज है कि ये आपकी मदद करेगा मार्केट वॉलेटिलिटी को मैनेज करने में, और दूसरा एडवांटेज है कि आपके जो फाइनेंशियल डिसीजंस होते हैं उसको डिसिप्लिन करने के लिए SIP एक बेहतरीन जरिया होगा। और तीसरा एडवांटेज है यहाँ पर SIP में इन्वेस्टमेंट करने के लिए कोई भी चार्जेस नहीं होंगे। और फोर्थ एडवांटेज है आपको कंपाउंड इंटरेस्ट का बेनिफिट मिलेगा। और फिफ्थ एडवांटेज यहाँ पर यह है कि इन्वेस्टमेंट अमाउंट ज्यादा नहीं है, आप पांच सौ रुपए तक का अमाउंट से भी SIP investment स्टार्ट कर सकते हैं। और बहुत लोग ये भी करते हैं कि वो एक फिक्स्ड अमाउंट मान लीजिए पाँच सौ रुपए से ही स्टार्ट करेंगे, लेकिन जब धीरे-धीरे इनका इनकम बढ़ेगा या उनका सैलरी बढ़ेगा तो वो उनका जो SIP investment है उसको भी धीरे-धीरे इंक्रीज करते जाते हैं, जिससे उनके सेविंग्स भी ज्यादा होता जाता है और वो सेविंग्स मार्केट में इन्वेस्टेड होने के कारण उस mutual fund स्कीम के रिटर्न के हिसाब से ग्रो भी होता रहता है। तो आशा करता हूं आज का इन्फॉर्मेशन आपको पसंद आया होगा और ऐसे क्वालिटी इन्फॉर्मेशन आपके सामने लाने के लिए हमारी टीम बहुत ज्यादा मेहनत करती है। अगर आप हमारे टीम को अप्रिशिएट करना चाहते हैं तो वीडियो को लाइक जरूर कर दीजिए और ऐसे ही क्वालिटी नॉलेज आप आगे भी सीखते रहना चाहते हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी कर दीजिए और बेल नोटिफिकेशन को भी दबा दीजिए। तो चलिए मैं आपसे मिलता हूं एक और इन्फॉर्मेटिव वीडियो में, तब तक के लिए this is Bharat Shankar signing off.